नमस्कार, जम्मू परिवर्तन में आपका स्वागत है। मैं हूं सुशांत मिश्रा। दर्शकों, आज हम बात करेंगे मोबाइल फ़ोन से होने वाली हानिकारक बीमारियों के बारे में। किस तरह से आपकी मनोचिकित्सा के ऊपर गहरा प्रभाव डालता है, इसी विषय के ऊपर हमारे साथ खास बातचीत करेंगे डॉक्टर मनु अरोरा, जो कि एक साइक्रेटिस्ट है। मनु जी, स्वागत है आपका जम्मू परिवर्तन न्यूज़ में। क्या बताना चाहोगे कि किस तरह से ये जो मानसिक चिकित्सा है, इसके ऊपर गहरा प्रभाव डालता है एक मोबाइल फ़ोन?
देखिए, कुछ देर पहले तक तो मोबाइल फ़ोन इतना ज़्यादा प्रभाव नहीं डालता था क्योंकि मोबाइल फ़ोन सिर्फ यूज़ होता था बात करने के लिए। जब से ये स्मार्टफोन्स आए हैं, स्मार्टफोन्स माने कि जिन फ़ोन में हम लोग इंटरनेट को एक्सेस कर सकते हैं, सोशल मीडिया साइट्स देख सकते हैं, गेम्स खेल सकते हैं, तो कुछ देर से हमने देखा है कि जब से ये स्मार्टफोन्स पहले बहुत महंगे थे कि सब लोग अफोर्ड नहीं कर सकते थे, तो ऐसा ऐसा करके इसका कॉस्ट कम होता है और हम सबके पास स्मार्टफोन है। ये वीडियो भी अभी स्मार्टफोन पे रिकॉर्ड हो रहा है। स्मार्टफोन मतलब हर तरीके से हमें हेल्प कर सकता है। कुछ देर से जब हमने देखा कि इंटरनेट जो एक्सेसिबल हो गया, बहुत सारे लोगों के पास इंटरनेट मिलना शुरू हो गया और इंटरनेट चीप हो गया, सब लोग उसको अफोर्ड कर सकते थे। अब ज्यादातर लोग सारा दिन ऑनलाइन रहते हैं, माने कि सारा दिन वो इंटरनेट कभी ना कभी एक्सेस कर सकते हैं। देखिए, प्रॉब्लम इसमें तब शुरू हुई जब लोग सब कुछ अपने हाथ में लोगों के साथ कनेक्टेड फील करना शुरू कर गए। जब तक तो हम लोग कभी मोबाइल पे ना रह के कंप्यूटर्स पे अपने सोशल मीडिया साइट्स देखते थे, फेसबुक देखते थे, इंस्टाग्राम देखते थे, तब तक कोई प्रॉब्लम नहीं थी। पर अब जब से हर समय हमेशा व्हाट्सएप हो, मोबाइल फोन्स की वजह से इंस्टाग्राम वगैरह हो, तो हमेशा कनेक्टेड फीलिंग रहती है। और जब से ये वीडियो गेम्स आना शुरू हुए, जो मोबाइल फोन गेम्स आना शुरू हुई, इस तरह की गेम्स को इवॉल्व किया गया कि ये बहुत ही ज्यादा एडिक्टिव गेम्स बनना शुरू हो गई। धीरे धीरे बच्चों का, यंग एडल्ट्स का इसका यूजेज बढ़ता चला गया और बढ़ते बढ़ते ये हाल हो गया कि अब बहुत सारे बच्चे छोटी उम्र में इसके आदी हो जाते हैं। हम लोग ये भी देखते हैं कि बच्चों के लिए मोबाइल फोन का एडिक्टेड होना जैसे किसी बड़े आदमी के लिए नशे लेने के बराबर है। जो ब्रेन में चेंजेस देखते हैं या ब्रेन में हम लोग जो बदलाव देखते हैं नशे के पदार्थ यूज करने के बाद, ब्रेन में खास एक दो जगह ऐसी हैं जहां पे ब्रेन के सेल्स अलग तरीके से एक्टिव होते हैं। वही सेम चीज हम लोग मोबाइल फोन के साथ भी देखते हैं। बच्चे उसका ज्यादा से ज्यादा यूज करते हैं। अगर आपने सुना हो, आजकल कुछ ऐसी वीडियो गेम्स आई हैं जिसको पबजी जैसे नाम सुनते हैं, तो अगर आप देखेंगे पबजी जो गेम है इसको हम बोलते हैं मल्टीमीडिया मल्टीप्लेयर ऑनलाइन गेम्स। इसके अंदर बहुत सारे लोग एक साथ गेम खेलते हैं, एक साथ इंटरेक्ट करते हैं, एक दूसरे से बात करते हैं, एक दूसरे से मैसेज करते हैं और एज अ टीम खेलते हैं, एक दूसरे से कनेक्टेड फील करते हैं।
रिसेंटली ये गेम इतनी हद तक हावी होगी कुछ लोगों के कि हमने कुछ डेथ की रिपोर्ट भी देखी कि कुछ बच्चे घंटों घंटों खेलते गए, ना खाने का पता है, ना पानी का पता है, पूरी पूरी रात खेलते रहे, कुछ डेथ्स भी हमने रिपोर्ट की हैं अलग अलग जगह से।
जैसे जैसे कि जैसे आपने कहा कि ये जो पबजी गेम है, एक तो टाइम का भी हो जाता है, पता नहीं चलता कि तीन घंटे, चार घंटे, पाँच घंटे। एक वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट के अनुसार कहा गया है कि अगर कोई व्यक्ति दो घंटे से ज़्यादा फ़ोन यूज़ करता है तो वो मेंटल डिसऑर्डर का शिकार बन जाता है। इसके बारे में क्या कहेंगे?
देखिए, कुछ चीजें बहुत क्लियरली अब हम लोग को समझ आना शुरू हुई हैं, जिनमें से मोटे तौर पे अगर मैं बात करूँ, एक सबसे बड़ी बात है कि बच्चा जब तक दो साल का नहीं हो जाता उसके लिए कोई मोबाइल फोन यूज नहीं होना चाहिए। आप बड़े अक्सर ऐसा देखते हैं कि जब हम माँ बाप बात कर रहे हैं, बच्चे तंग कर रहे हैं, तो उसको मोबाइल फोन पकड़ा दिया जाता है ताकि वो बच्चों, बच्चे जो हैं पेरेंट्स को तंग ना करें, तो उनको मोबाइल फोन पकड़ा देते हैं, बच्चे खेलते रहते हैं। ये बहुत क्लियर है कि जब तक बच्चा एक एज तक ना पहुँचे, दो या तीन साल तक ना पहुँचे, उसको कोई मोबाइल फोन नहीं देना है। आधा घंटा भी नहीं, पंद्रह मिनट भी नहीं, बीस मिनट भी, जैसे कि मोबाइल फोन होते भी नहीं है। जब दो साल के बाद है तो आधे घंटे तक का मोबाइल दिया जा सकता है, और जब बच्चा पांच साल के बाद है तो एक घंटा, और जैसे बड़ा हो जाए तो दो घंटे तक। उसमें भी कुछ चीजें हैं कि कोई भी आदमी अगर गेम खेलता है तो लिमिटेड टाइम के लिए खेलेगा। जो इंटरनेट पे देखता है, पेरेंट्स की नॉलेज में होना चाहिए वो क्या देखता है, किस लोगों से इंटरेक्ट करता है, किस लोग उसको प्रभाव करते हैं, क्या इस इंटरनेट की वजह से उसमें मानसिक प्रभाव आ रहा है, क्या वो बाकी बच्चों के साथ पढ़ाई में बाकी चीजों में पीछे रह रहा है कि नहीं रह रहा है। जितना भी इंटरनेट बच्चे यूज करें वो सुपरवाइज वे में होना है।
बिल्कुल, जैसे जैसे कि कुछ ऐसे भी लोग हैं जो स्मार्टफोन को लेकर के या फ़ोन को लेकर के अपने तकिए के नीचे रख के सोते हैं रात को, तो कहीं ना कहीं कितना गहरा प्रभाव डालता है मनोचिकित्सा के ऊपर। इंसोमिया हो, चाहे रात को नींद नहीं आना हो, या और कौन सी खतरनाक बीमारियाँ रहती हैं।
देखिए, ये बहुत साफ देखा गया कि जो लोग बहुत ज्यादा इंटरनेट यूज करते हैं, बहुत ज्यादा स्मार्टफोन यूज करते हैं, उनके अंदर घबराहट, एंग्जाइटी, बेचैनी, परेशानी, सोच और डिप्रेशन, उदासीनता, खुशी का महसूस ना करना, अपने आप को दूसरे बच्चों से कंपेयर करना, किसी चीज में मन ना लगना और ज्यादा से ज्यादा फोन को बार बार यूज करने का मन करना, हर पांच मिनट में देखना। ऐसा भी देखा गया कि जो लोग सोने से कुछ पहले मोबाइल फोन का यूज करते हैं तो हमारे दिमाग में एक हार्मोन है जिसको बोलते हैं मेलेटोनिन। ये नींद को लाने में हेल्प करता है। जब रात होती है, लाइट नहीं होती, तो ये हार्मोन रिलीज होता है। जब लोग स्क्रीन को देखते हैं, स्क्रीन के अंदर बहुत ज्यादा ब्राइटनेस होती है, जब वो देखते हैं तो मेलेटोनिन हार्मोन रिलीज होता है। बहुत सारे बच्चे आजकल ज्यादातर नींद की प्रॉब्लम लेके हमारे पास आते हैं। कुछ बच्चे नींद के साथ पढ़ाई में दिक्कतें लेके हमारे पास आते हैं।
कुछ बच्चे कंसंट्रेशन की प्रॉब्लम लेके हमारे पास आते हैं कि पढ़ते तो हैं, टाइम भी देते हैं, पर याद नहीं होता। ध्यान देने की कोशिश करते हैं पर ध्यान भटक जाता है। देखिए, जिस बच्चे को आप बचपन से मोबाइल फोन देते हैं जो कि कलरफुल है, इंटरेक्टिव है, उससे आप जुड़ सकते हो, एकदम चेंज होता है, गेम्स खेलते हो, उसी बच्चों को घंटों गेम्स खेलने के बाद आप जब किताब पकड़ाते हैं जो कि एक आ, सादी सी किताब है, उसमें काला अक्षर और सफेद पन्ने पे लिखा है जिसमें बच्चा इंटरेक्ट नहीं कर सकता, उसका कुछ साउंड नहीं है, बच्चे का इंटरेस्ट डेवलप नहीं होता।
बिल्कुल, जैसे जैसे आपने कहा कॉन्सेंट्रेशन कॉन्सेंट्रेशन नहीं बन पाती, ठीक है।
कंसंट्रेशन की प्रॉब्लम होती है। जी जी जी।
ऐसा भी रहता है कि कुछ ऐप्स भी अभी आए हुए हैं, जैसे फेसबुक हो गया, जैसे व्हाट्सएप हो गया, मैसेंजर हो गया, बहुत सारे ऐसे हैं जो कि ऐप्स की बच्चे कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पाते कि उनका दिमाग वहीं चलता है कि क्या अभी कौन सा मैसेज आया होगा, मेरे फ्रेंड ने कौन सा मैसेज दिया होगा, शायद एक कारण यह भी हो सकता है।
जी जी जी। देखिए, बिल्कुल ऐसा ही है, जब हम लोग बार बार चेक करते हैं तो हमारे दिमाग में एक फीलिंग रहती है कि नेक्स्ट मैसेज क्या आएगा। जो टीनेजर्स होते हैं, जो अर्ली एडोलसेंस के बच्चे होते हैं, बहुत ज्यादा कंपैरिजन करते हैं। टिकटॉक हो गया, फेसबुक हो गया, व्हाट्सएप हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, दूसरे की फोटो देखनी, अपनी फोटो डालनी, कुछ कुछ ऐसी डेंजरस जगह पे फोटो डालनी जो कि बहुत अट्रैक्टिव लगे। और ऐसा भी देखा गया कि इस अट्रैक्शन के चलते बच्चे अपने आप को नुकसान पहुंचा लेते हैं। कुछ डेथ्स हुई हैं पहाड़ी से नीचे गिरने की वजह से। अब बहुत सारे पॉइंट्स देखे होंगे, हम नेशनल हाईवे में चले देंगे नो मोबाइल फोन पॉइंट, ताकि अपने आप को डेंजर में न डाले जाए। देखिए, सब कुछ तब तक बहुत अच्छा है जब तक गवर्नमेंट कुछ करे, पर जब तक ये खुद से हम नहीं शुरू करेंगे, हमारे पेरेंट्स हमारे साथ नहीं करेंगे, ये एजुकेशन एक बहुत ब्रॉड लेवल पे नहीं आएगी, जब तक ये रिस्ट्रिक्शंस नहीं आएंगी तब तक इसका बेनिफिट नहीं देखने मिलेगा।
मनु जी, मनोफोमिया के बारे में जानना चाहेंगे हमारे दर्शक, जो कि हाल ही में आपने जो चलाया था।
देखिए, एक, एक टर्म है जिसको हम नोमोफोबिया बोलते हैं, या इसको बड़े तौर पे बोला जाए no mobile phone phobia. Phobia माने कि डर, मेरा मोबाइल फोन कहीं गुम तो नहीं जाएगा, मेरे मोबाइल फोन की कहीं बैटरी तो नहीं गुम जाएगी, कहीं मैं ऐसी जगह तो नहीं जहां पे इंटरनेट कनेक्शन नहीं है। ये प्रीऑक्यूपेशन और ये सोच हमेशा रहती है और हमेशा एक आदमी के मन में डर बना रहता है कि मेरा मोबाइल फोन कहीं कट तो नहीं जाएगा। इस टर्म को नोमोफोबिया बोलते हैं।
बिल्कुल, कहीं ना कहीं उनके दिल में डर रहता है। लेकिन एक आखिरी सवाल, तमाम सारे दर्शकों को क्या मैसेज देना चाहेंगे, फ़ोन का इस्तेमाल कम यूज़ कर, हालांकि चलो जो ये तो हमारी डेली नीड है, फ़ोन के बिना तो आजकल रहा नहीं जा सकता, क्या हमारी बात करें, क्या हर किसी की बात करें, लेकिन बच्चों बच, बच्चों के लिए आप क्या संदेश देना चाहेंगे उनके पेरेंट्स को?
देखिए, देखिए, जब तक बच्चे छोटे उनको कोई मोबाइल फोन हाथ में नहीं दिया जाए। मोबाइल फोन को अपने ईज के लिए नहीं दिया जाए, अपने आप को खुश फील कराने के लिए कि बच्चा मुझे तंग ना करे, ये मत करे। तीन साल तक बच्चे को कोई मोबाइल फोन यूज नहीं होना चाहिए और जब तक बच्चा बड़ा नहीं हो जाता, कोई भी मोबाइल फोन है उसको सुपरविजन में दीजिए। क्या बच्चा एक्सेस कर रहा है, क्या नहीं देख रहा है, उस पर रेगुलर चेक कीजिए। बच्चा किसी गलत संगत में नहीं आना चाहिए, किसी गलत तरीके से उसको यूज नहीं करना चाहिए।
शुक्रिया हमारे साथ बात करने के लिए। तो दर्शकों, ये थे डॉक्टर साइकियाट्रिस्ट मनु अरोरा जी, जिन्होंने मोबाइल से होने वाले गहरे प्रभाव के बारे में बताया कि किस तरह से मनोचिकित्सा के ऊपर गहरा प्रभाव डालता है मोबाइल फ़ोन। आप भी फ़ोन का यूज़ करें, कम यूज़ करें और बच्चों को तो ना ही यूज़ करने के करने दें जो कि दो साल से कम उम्र वाले हैं। बने रहिए मेरे साथ, देखते रहिए जम्मू परिवर्तन न्यूज़। नमस्कार।